Tiger.
शिकार तो सब करते हैं, लेकिन टाइगर से बेहतर शिकार कोई नहीं करता।
आपने वो कहावत तो सुनी होगी कि सच को श्रृंगार की जरूरत नहीं होती और झूठ चाहे कितना भी बोला जाए उसमें जान नहीं होती। आज ऐसी एक कहावत चरितार्थ हुई है जबलपुर में, जहां rajdhani live की खबर का बड़ा असर देखने को मिला है। वो जबलपुर जिसे मध्य प्रदेश के संस्कारधानी कहा जाता है, उसी संस्कारधानी में एक तरफ तो अपात्र होकर अब तक शान से जिला आबकारी अधिकारी की कुर्सी पर बैठे रविंद्र मानिकपुरी ने जिले में अपने अड़ियल रवैये से आम जनता को त्रस्त करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी, लेकिन अब हाईकोर्ट के आदेश पर एक बार फिर जबलपुर में एंट्री हो चुकी है टाइगर की। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। जबलपुर में अब तक अपात्र अधिकारी की कुर्सी पर विराजित होकर जिले में अराजकता फैलाने की मंशा पर अब अंकुश लग गया है। अपने 222 दिन के कार्यकाल में अपात्र होते हुए भी अंगद की तरह कुर्सी पर जमे रहने वाले अधिकारी रविंद्र मानिकपुरी की कहानी अब पूरी हो चली है, क्योंकि जबलपुर में एक बार फिर टाइगर की एंट्री हो चुकी है। और कहा भी गया है कि अकाल मृत्यु वो मरे जो काम करे चांडाल का, और काल उसका क्या बिगाड़े जो भक्त हो महाकाल का। तो ऐसे ही महाकाल के भक्त को षड्यंत्र पूर्वक कोई कब तक फंसा सकता है। दरअसल भ्रष्टाचारियों के उच्च स्तरीय षड्यंत्र के शिकार हुए जिला जबलपुर के तत्कालीन और पूर्व सहायक आबकारी आयुक्त सत्यनारायण दुबे के पक्ष में माननीय उच्च न्यायालय जबलपुर का आदेश आने के तत्पश्चात पुनः जबलपुर के सहायक आबकारी आयुक्त के पद पर टाइगर रिटर्न्स के रूप में विराजमान हुए हैं। आइए आपको बताते हैं कि हाईकोर्ट ने आखिर क्या कुछ कहा। The petitioner should be reinstated on the post from which he has been suspended and will be allowed to perform the duties. Satyanarayan Dubey के जबलपुर में पोस्टिंग के दौरान वह पर उनका कार्य हमेशा से ही तारीफ काबिल रहा। उनकी सत्यता और ईमानदारी का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि जितने समय तक उनकी जबलपुर में पोस्टिंग रही, कभी भी उनके खिलाफ किसी भी तरह की कोई शिकायत सामने नहीं आई, ना ही जिले में अवैधानिक गतिविधियां हुई। परंतु वर्तमान में जिला सहायक आबकारी आयुक्त के पद पर पदस्थ अपात्र जिला आबकारी अधिकारी रविंद्र मानिकपुरी के खिलाफ लगातार rajdhani live द्वारा की गई शिकायतें आगे भी जांच के लिए अपेक्षित रहेंगी।
Tiger.
शिकार तो सब करते हैं, लेकिन टाइगर से बेहतर शिकार कोई नहीं करता।